नमस्का दोस्तों रादे रादे ओसम कलेक्टिप्स में आप सभी का एक भाफिर से बहुत-बहुत स्वागत है। जे हैं दोस्तों आज हम फिर उपसे थें एक महतपून जानकारी के साथ। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं सिंदूर के कुछ अचूक उपायों के बारे में जिनको करने मातर से आपकी बंद या स्वोई किसमत खुल जाएगी। सिंदूर का हिंदू धर में विशेश महतो होता है। साधी सुधा औरतें अपने सुहा के लंबी आयू के लिए सिंदूर लगाती है। आईए जानते हैं सिंदूर के कुछ अचूक उपायों के बारे में। साधी सुदा औरतों के लिए जहां सिंदूर सुहा के निसानी होता है तो वहीं पूजा पाठ में भी इसका विसेस महतो होता है अगर पढ़ाई लिखाई में एक आगरता नहीं आ पा रही है तो इसके लिए पढ़ाई लिखाई और नौकरी में एक आगरता के लिए सिंदूर को गनेश जी को अरपित करें ऐसा करने से पढ़ाय लिखाई में आ रही समस्या दूर होगी और आपका आपके काम में मन लगने लगेगा वही दोस्तों आर्थिक समस्या के लिए क्या करना चाहिए अगर आप आर्थिक समस्या से भी जूज रहे हैं तो मालक्ष्मी की पूजा करते समय उन्हें नारियल पर सिंदूर लगाकर लाल कपड़े में लपेट कर अर्पित करें ऐसा करने से आपकी आर्थिक समस्या दूर हो जाएगी मा लक्षमी की पूजा के बाद नारियल को अपने विवसाई की जगह पर रख दे इस उपाय को करने से आपकी आर्थिक स्थिती में सुधार आएगा हिंदू दर्म में महिलाओं का साधी के बाद सिंदूर लगाए बिना उनका सिंगार अधूरा माना जाता है महिलाओं साधी के पश्चार हर रोज अपनी मांग में सिंदूर लगाती है वहीं दोस्तों सिंदूर का उप्यो कई धार्मिक कारियों में भी किया जाता है इसके अलावा हनुमान जी को भी सिंदूर चढ़ाना बेहद लाबकारी माना गया है अगर आप मंगलवार या सनीवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाते हैं तो हनुमान जी से प्रशन होकर आपकी सारी मनक्वाम नाओं को तुरंत पुरा कर देते हैं तो दोस्तों कैसी लगी हमारी आज की जानकारी अगर आप सभी को हमारे ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चानल को लाइक और सुब्सक्राइब करना बिल्कुर भी न भूले और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त हो सके जन्यवाद दोस्तों राधे राधे